हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक स्टोरी पढ़ेंगे दोस्तों जिसका नाम है द वुडलैंडर, जिसे लिखा था थॉमस हार्डी ने। थॉमस हार्डी ने इसे तीन वॉल्यूम्स में पब्लिश कराया दोस्तों, और ये बेसिकली पब्लिश हुई 1887 में। और ये बुक इतनी इंटरेस्टिंग, इसका कारण यह था दोस्तों कि इस कहानी में एक लवर की कहानी दिखाई गई है और एक धोखेबाज की, यानी कि गरीब लवर की और अमीर धोखेबाज पति की। यह कहानी एक लव एंगल में एंड होती है और एक सस्पेंस और एक दुख भरी कहानी इसमें होती है, इसका हैप्पी एंडिंग नहीं होता है। तो आइए दोस्तों, हम पहले थॉमस हार्डी के बारे में जानते हैं। थॉमस हार्डी एक बहुत ही बड़े poet, novelist, short story writer रह चुके हैं। इनका जन्म हुआ था 2 जून 1840 यूके में और इनकी मृत्यु हो गई 11 जनवरी 1928 यूके में ही। ये यूके के बहुत अच्छे नॉवलिस्ट थे। इन्होंने काफ़ी सारे नॉवल लिखे, जैसे कि a pair of blue eyes और the Woodlanders. The pair of blue eyes भी हमारे चैनल पे है, जाइए उसे भी देखिए, अच्छा स्टोरी है दोस्तों। तो चलिए इस स्टोरी की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यह स्टोरी जहाँ पे फिल्माई गई है, यानी कि लिखी गई है जिस प्लेस पे दोस्तों, उसका नाम है लिटिल हिंगटॉक। और ये लिटिल हिंगटॉक है कहाँ दोस्तों? तो स्मॉट वुडलैंडर एक नाम का विलेज है, वहाँ पे ये जगह है लिटिल हिंगटॉक। यह बेसिकली एक सिटी है दोस्तों, या फिर छोटा सा एक जगह मान लीजिए। वहाँ पे यह स्टोरी लिखी गई है और वहाँ पे यह स्टोरी हुई है। तो स्टोरी की शुरुआत में दो लवर्स को दिखाया जाता है, जिनका नाम है गिल्स वेंटरबॉर्न, जो कि लड़का है, और ग्रेस मेलबॉर्न, जो कि लड़की। ये दोनों एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा प्यार करते थे दोस्तों, और ये दोनों शादी भी करना चाहते थे। पर ये जो ग्लेस, ग्रेस मेलबॉर्नी थी, इसके जो फादर थे वो काफ़ी ज़्यादा अमीर थे और उन्होंने इसकी पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा पैसे खर्च किए थे। तो वो नहीं चाहते थे कि उनकी जो बेटी की शादी एक गरीब गिल्स वेल्टर बॉर्न के साथ हो जाए, जो कि काफ़ी गरीब है। वो चाहते थे कि उसकी शादी एक अमीर से हो। तो वो अपनी बेटी की शादी के लिए प्रपोजल रखते हैं एल्ड्रेड फिल्टर पिग्स के। अब दोस्तों, एल्ड्रेड फिल्ट पायर्स जो था वो एक डॉक्टर था। तो एल्ड्रेड चाहता था कि ठीक है, मैं इससे शादी कर लूँगा। तो ग्रेस के फादर भी मान लेते हैं, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा अमीर डॉक्टर था।
पर ग्रेस उससे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी गिल से दोस्तों, अपने लवर से, पर उसका फादर एक नहीं मानते। तब ये लोग जुट जाते हैं कि किसी तरह हम एल्ड्रेड के आ, कुछ अफेयर्स को या फिर कुछ गलत काम को पकड़ लें ताकि हमारी शादी हो सके। तो एक दिन ग्रेस जो है मॉर्निंग में जाती है एल्ड्रेड से मिलने यह बताने के लिए कि मैं गिल से प्यार करती हूँ। तभी वहाँ वो देखती है कि एक औरत बाहर निकल रही है जिसका नाम होता है सुकी डेमसन। अब ये सब देखकर ग्रेस काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और अपने फादर को जाकर बताती है। तब एड्रेड को बुलाया जाता है। तब वह उसके फादर से कहता है कि आपको शायद गलतफहमी हो गई है, सुके डेमनसन अपना एक दांत निकालने आई थी, मोलर दांत, जिसे मैंने निकाला था। मोलर दोस्तों दांत का एक सेट का एक पार्ट होता है जिसका मोलर, जिसका नाम होता है उस जगह, उस दांत का मोलर, जो कि एक दांत का सेट होता है, उसे ही सुका डेमनसन निकालने आई थी। यह सब बातें सुनकर ग्रेस जो होती है उस औरत के पास वापस जाती है। तो वो देखती है कि वो औरत भी उससे वही बताती है कि मैं उस दिन जो डॉ-, डॉक्टर के क्लिनिक से निकल रही थी तो वहाँ पे मैंने सिर्फ दांत निकलवाया था, पर वो क्लिनिक के पीछे ही दोस्तों उस डॉक्टर का रूम था। तो ग्रेस फिर भी शक करती कि ज़रूर ना हो ना हो ये रात भर उसी के साथ थी, इसलिए सुबह सुबह निकल रही थी ये सुका डेमनसन। पर ग्रेस की एक बात नहीं सुनी जाती क्योंकि उसका फादर ये जानते हैं कि वो गिल से प्यार करती है और वो ये सब बहाना बना रही है ताकि उसे एड्रेड से शादी ना करना पड़े और उसकी शादी गिल से हो जाए। तो इसके फादर एक नहीं सुनते और उसकी शादी करवा देते हैं एड्रेड से, जो कि एक डॉक्टर है। अब डॉक्टर से उसकी शादी होने के बाद ये लोग दोनों जाते हैं हनीमून पे और इधर-उधर घूमने जाते हैं। उसके बाद ये दोस्तों मेलबरी में ही, मतलब कि अपने ससुर के घर में ही एड्रेड रहने लगा था, यानी कि ग्रेस के फादर के यहाँ। तो वहाँ पे रहने, रहते हुए वो अपना डॉक्टर का काम करता था एड्रेड, और अपने क्लिनिक जाया करता था। अभी कुछ दिन बीता ही था दोस्तों कि एक विडो नाम विडो महिला थी जिसका नाम था मिसेस चार्मंड। अब मिसेस चार्मंड जो होती है वो क्लिनिक पे आती है एड्रेड की। अब जब वो आती है तो ये देख लेती है ग्रेस। तो वो कहती है कि यहाँ पे ये क्यों आई है? तो वो फिर से एक बहाना बना देता है एड्रेड। लेकिन गर्ल्स यानी दोस्तों ग्रेस जो थी वो जानती थी कि ये आदमी सही नहीं है शायद। तो वो क्या करती है कि मिसेस चार्मंड्स के बारे में पता करती है। तब बाद में उसे पता चलता है कि एड्रेड और मिसेस चार्मंड जो कि एक विधवा है, वो लोग दोनों का चक्कर चल रहा है, अफेयर है दोनों में। अब ये सब सुन करके ग्रेस बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती है कि पहले सूखे डायमेंशन से हुआ था इसका अफेयर, अब ये एक अमीर विडो महिला है जिसका नाम है मिसेस चार्मंड, उससे अफेयर कर बैठा है। तो ये सब बातें वो अपने फादर को समझाती है कि देखिए ये क्या कर रहा है। तब ग्रेस के फादर फिर उस पर यकीन नहीं करते, तो वो क्या करती है, इस बार अपने फादर को साथ में ले जाके दिखाती है कि देखिए एड एड्रेड जो है वो किस तरह मिसेस चार्मंड के साथ है। ये सब देख करके ग्रेस के फादर जो होते हैं वो दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और और एड्रेड फिट्ज़पायर्स यानी कि उस डॉक्टर को हाथापाई करने लगते हैं उसके साथ, उसे गुस्सा आने लगता है, वो उसे चमाट मारने लगते हैं। पर तभी एड्रेड अपना असली रंग दिखाता है और कहता है कि तब से मैं आपको अपना ससुर समझकर चुप था, पर आप मुझ पर हाथ नहीं उठा सकते, और अपनी सच्चाई बताने लगता है, हाँ मैं आपकी बेटी ग्रेस से प्यार नहीं करता, मैं आपकी दौलत से प्यार करता था, पर आपने तो मुझे कुछ दिया ही नहीं, बस अपने घर में जगह दे दी। और वो अपना असली रंग दिखाने लगता है, अपना गुस्सा दिखाने लगता है कि आखिर वो था क्या। दोस्तों एड्रेड अपना पूरा रंग दिखाता है। तब ग्रेस के फादर काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं और वो सोचते हैं कि ये मैंने क्या कर दिया, ये मैंने अपनी बेटी का शादी किस लड़के से करवा दी। इसके बाद खबर आती है दोस्तों कि एड्रेड जो है वो भाग गया है अपनी लवर यानी विडो के साथ, वो जो विधवा थी जिसका नाम मिस्टर चार्मंड था, उसके साथ वो भाग गया और वो लोग दोनों भाग कर कहीं चले गए। अब ग्रेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाती है और वो अपने फादर के पास चली जाती है, पर उसके फादर अब बहुत ही शर्मिंदा थे और वो कुछ कर नहीं पा रहे थे। तब उनका जो क्लर्क होता है यानी कि उनका जो सेक्रेटरी होता है उनके फादर का, वो तो काफ़ी अमीर आदमी थे तो उनका एक सेक्रेटरी था, क्लर्क था, वो सजेशन देता है ग्रेस को कि ग्रेस तुम डाइवोर्स क्यों नहीं ले लेती। तब ग्रेस कहती है कि नहीं, मैं डाइवोर्स लेना तो चाहती हूँ पर मैं ले नहीं पा रही हूँ क्योंकि डाइवोर्स का जो प्रोसीजर वो काफ़ी हार्ड है।
तब वो कहता है नहीं, आजकल प्रोसीजर हार्ड नहीं है, तुम डाइवोर्स ले सकती हो। ये सब बातें सुनकर ग्रेस काफ़ी खुश हो जाती है, पर बाद में पता ये चलता है दोस्तों कि एड्रेड जो है वो उसको एक स्पेसिफिक रीज़न दिया ही नहीं, यानी कि उसके पास कोई सबूत ही नहीं है कि उसका अफेयर चल रहा है। वो तो बस उस महिला, विधवा महिला के साथ मिलने गया था मिस्टर चार्मन के साथ, इसलिए उसका डाइवोर्स नहीं हो पाता। अब ग्रेस काफ़ी ज़्यादा उदास रहने लगी थी। तभी खबर आती है कि एड्रेड वापस आने वाला है और वो आ, आ रहा था। तभी ग्रेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में रहती है और वो कहती है कि मैं एड्रेड से कभी नहीं मिलूंगा, और वो वहाँ से भाग जाती है। अब भाग कर वो पहुँच जाती है गिल्स विंटरबॉर्न के पास, जो कि उसका पुराना लवर था दोस्तों। वो काफ़ी गरीब था और उस वक्त काफ़ी ज़्यादा हवाएं चल रही थी। तब वो उससे कहता है कि तुम यहाँ क्यों आई। तभी जो क्लर्क था ग्रेस का, वो वहाँ पे आके कहता है कि ये वहाँ से भाग गई है और ये तुम्हारे साथ रहना चाहती है, ये अब डाइवोर्स ले लेगी, तो तुम इसकी चिंता नहीं करो, लेकिन तुम अभी इसे इसके पास रखो। और वहाँ से कह के क्लर्क चला जाता है। तब गिल्स काफ़ी ज़्यादा गरीब होता है दोस्तों और वहाँ पे स्ट्रॉम चल रहा होता है। तो वो कहता है कि तुम मेरे घर में रुक जाओ, क्योंकि मैं अंदर आऊँगा तो ये सही नहीं है, क्योंकि तुम दूसरे की बीवी हो, तुम अब मेरी रबर तो रही नहीं। तब गिल्स बाहर जाके अपना सोता है, पर उस वक्त इतनी आंधी तूफान और इतना ठंड था दोस्तों कि गिल्स की मौत हो जाती है और गिल्स की मौत पे कोई रोने वाला भी नहीं होता है। ग्रेस जब सुबह उठती है तो वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है और वो अपने वा-, घर वापस आ जाती है। इसके बाद खबर आती है दोस्तों कि टिमोथी टैंक जो है वो शादी कर लेता है एल्ड्रेड की पुरानी लवर से, यानी कि सुके डायमेंशन। अब दोस्तों सुके डायमेंशन का चैप्टर क्लोज होता है क्योंकि वह शादी कर लेती है टिमोथी टैंक से, तो वो ख़त्म हो जाता है। अब एड्रेड जो होता है वो उसके पास वापस आ जाती है ग्रेस, क्योंकि उसके पास कोई जगह नहीं बचती गिल्स की मौत के बाद। तभी वहाँ पे आती है मार्थी साउथ, जो कि एक पूरा पुअर पीजेंट होती है, जो कि बचपन से गिल से प्यार करती थी। पर जब उसे पता चलता है कि गिल्स ग्रेस से प्यार करता है तब वो उसे नहीं बताती, पर जब उसे पता चलता है कि ग्रेस की शादी हो चुकी है एड्रेड के साथ, तब वो उसे बताती है और उनका प्यार अभी कुछ ही दूर पहुंचा रहता है कि तभी खबर आती है कि ग्रेस को एल्ड्रेड छोड़ दे गया है और वह उसके पास वापस आ रही है गिल्स के पास। तब जो साउथ मार्टी साउथ थी वो काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाती है और वो लेटर लिखती है एड्रेड को यह बताने के लिए कि तुम जो उस विडो के पास चले गए हो मिसेस, अ, चान मिसेस चार्मन के पास वो एक नकली बाल लगाई हुई है जो कि मैंने दिया है, मार्टी ने दिया है। मेरे साथ वो समझौता की थी और उसने मेरे बालों को ख़रीदा था और उसे ट्रांसप्लांट करा लिया है। वो विडो के पास अपना कोई हेयर नहीं है जिस पे तुम पिघले हो। तो एड्रेड को यह समझ में आ जाता है और वह उससे लड़ाई करता है और वो वापस आता है। किसके पास दोस्तों? ग्रेस के पास। पर तब तक काफ़ी ज़्यादा देरी हो चुकी थी, गिल्स मर चुका था। अब मार्टी साउथ अब प्यार करती तो किससे करती, और अंतिम में वो गिल्स के यादों में रोने लगती है। पर अब काफ़ी देर हो चुकी थी दोस्तों, गिल्स की मृत्यु हो गई थी और ग्रेस एडरेड एड्रेड के पास वापस चली आती है और उसके साथ पति पत्नी का संबंध बन का हो जाता है। लेकिन वो कभी खुश नहीं थी क्योंकि वो जानती थी कि एड्रेड कभी लॉयल नहीं था। उसकी दो गर्लफ्रेंड रह चुकी है, एक ने शादी कर ली इसलिए वो शांत है अभी, और दूसरी जो है वो विधवा, वो धोखेबाज निकली मिसेस चार्मंड, उसके नकली बाल थे इसलिए वो शांत है, इसलिए वो कभी अपने आप को उससे लॉयल नहीं कर पाती है एड्रेड से। और यहीं पे हमारी स्टोरी ख़त्म होती है। अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट स्टोरी में।